साथियों, आप सभी का इस प्लेटफॉर्म पर स्वागत है। यहाँ पर हम लोग आगामी RO/ARO 2023 की प्रारंभिक परीक्षा के लिए प्रैक्टिस सेट या टेस्ट सीरीज देख रहे हैं और इसी कड़ी में हम लोग जो है घटनाचक्र पब्लिकेशन के द्वारा जो RO/ARO 2023 के लिए 10 प्रैक्टिस सेट प्रकाशित किए गए हैं, तो इसमें से जो प्रैक्टिस सेट नंबर 4 है उसका जो हिंदी वाला पोर्शन है उस पेपर को यहाँ पर हम लोग सॉल्व करेंगे। चलिए प्रारंभ करते हैं यहाँ पर हम लोग। तो चलिए इसमें सबसे पहले कि शुरू के 10 प्रश्न जो है वो विलोम से संबंधित है, उन प्रश्नों को पहले देखते हैं। पहला प्रश्न है कि किस विकल्प में सही विलोम युग्म नहीं है, तो किसमें नहीं है? तो आप यहाँ पर देखिए, आतुर का अनातुर होगा, अनुजीवी का परजीवी नहीं होता, अनुजीवी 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 और परजीवी दोनों ही समानार्थी हैं और ये दोनों ही किसके, आत्मनिर्भर के विलोम हैं। तो बी वाला गलत है। आर्ष का अनार्ष होगा, आशीष का अभिशाप होगा। उदय शब्द का विलोम क्या होगा? उदय का अस्त होगा, उदय का विलोम अस्त हो जाएगा, ठीक है। और वहीं बलिष्ठ का विलोम क्या होगा? दुर्बल होगा। आगे बढ़ते हैं, किस विकल्प में सही विलोम युग्म है? सही विलोम युग्म किसमें है? तो देखिए आप यहां पर करुण का क्या होगा? निष्ठुर, ये आपका सही है। आस्तिक का अधार्मिक नहीं, आस्तिक का नास्तिक होता है। संकल्प का जो है विकल्प होता है, संकल्प का क्या होता है? विकल्प होता है। और सुदूर का क्या होता है? सुदूर का सन्निकट होता है। आगे बढ़ते हैं, चिरंतन शब्द का विलोम निम्नलिखित में से कौन सा होगा? तो चिरंतन का क्या होगा? चिरंतन का विलोम जो होगा नश्वर होगा, चिरंतन का नश्वर होगा, ठीक है। जबकि चिरंतन शाश्वत ये दोनों ही क्या समानार्थी हैं और इनका विलोम नश्वर होगा। तो इस चीज को आप यहाँ पर ध्यान रखिएगा। वहीं सनातन का विलोम क्या होगा? सनातन का अधुनातन होगा, सनातन का अधुनातन होगा। और अविच्छिन्न, अविच्छिन्न का, का, का क्या होगा? विच्छिन्न हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, ध्वंस का विलोम क्या होगा? ध्वंस का विलोम क्या हो जाएगा? निर्माण होगा, ध्वंस का विलोम आपका निर्माण होगा। और विध्वंस जो है ध्वंस का ही क्या है? समानार्थी है। और विनाश, विनाश का क्या होगा? विनाश का सृजन होगा विलोम। पुरस्कार का विलोम क्या होगा? पुरस्कार का विलोम दंड हो जाएगा, पुरस्कार का विलोम दंड हो जाएगा। और कृपा का विलोम क्या होगा? कृपा का विलोम कोप हो जाएगा, कोप। आगे चलते हैं, अगला है, इनमें से विलोम शब्दों का एक सही युग्म है, कौन सा सही युग्म है? तो आप देखिए यहां पर आपत्ति का विपत्ति नहीं होता है, आपत्ति का, आपत्ति का जो है वो विपत्ति नहीं होता। विपत्ति का क्या होता है? विपत्ति का संपत्ति होता है, विपत्ति का संपत्ति होता है और आपत्ति का अनापत्ति होता है। यहाँ पे पहला गलत है। दूसरा, अवर्षण का, अवर्षण का अनावर्षण, आवर्षण, अवर्षण नहीं होता, आवर्षण होता है वो, ठीक है। अनावर्षण का जो है ये आवर्षण होगा, आवर्षण होगा। और अवर्षण का जो होता है, अवर्षण का क्या हो जाएगा? वर्षण हो जाएगा, आ हटा दीजिए, वर्षण हो जाएगा। तो ये भी गलत है। गणतंत्र का जनतंत्र नहीं होता है, गणतंत्र का क्या गणतंत्र और जनतंत्र दोनों ही क्या समानार्थी हैं, इन दोनों का ही विलोम क्या होगा? राजतंत्र होगा। और आपका आपत्ति का अनापत्ति ये आपका सही है। अगला है, निम्नलिखित में से गलत विलोम शब्द युग्म कौन सा है? कौन सा विलोम युग्म गलत है? प्रवेश का नवेश नहीं होता है, प्रवेश का विलोम क्या होता है? निकास होता है, प्रवेश का निकास होता है, ये कथन ये वाला आपका गलत है। मूक का वाचाल होता है, भूत का भविष्य होता है, पुरस्कार का तिरस्कार होता है। अगला है, निम्न से कौन सा विलोम युग्म त्रुटिपूर्ण है? तो देखिए, सहयोगी का वियोगी नहीं होता, सहयोगी का प्रतियोगी होता है, तो ए ऑप्शन आपका गलत है। तेजस्वी का निस्तेज होता है, श्रोता का वक्ता होता है, आर्द्र का अनार्द्र होता है, अनार्द्र। आगे बढ़ते हैं, निम्न में से कौन सा विलोम युग्म त्रुटिपूर्ण है? तो कौन सा त्रुटिपूर्ण है? देखिए आपका तुच्छ का महान होगा, नश्वर का शाश्वत होगा, विशिष्ट का अशिष्ट नहीं होगा, विशिष्ट का सामान्य होगा, विशिष्ट का क्या होगा? सामान्य होगा। तो यहाँ पर सी वाला ऑप्शन आपका सही नहीं है, निर्माता का मलिन हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, निम्नलिखित विकल्पों में से चंचरीक शब्द का पर्यायवाची कौन सा है? चंचरीक का पर्यायवाची क्या होगा? भ्रमर। चंचरीक का पर्यायवाची क्या है? भ्रमर है। इसके अन्य पर्यायवाची जो भ्रमर के हैं वो है मिलिंद, दुई रेफ, दुई रेफ, ठीक है। इसके अतिरिक्त अली, षटपद, मधुकर इत्यादि हैं। वहीं पर आपके हवा, हवा के पर्यायवाची क्या है? हवा का पर्यायवाची आपका वात है, शमीर है, अनिल है, मरुत है, प्रकंपन है। और पुत्र का, पुत्र का तनय, तनुज, तनय, तनुज, आत्मज, सुत इत्यादि है। मित्र का सखा, मीत, दोस्त, हमदम। आगे बढ़ते हैं, दुर्गा का पर्यायवाची क्या है? इन चारों में दुर्गा का पर्यायवाची धात्री है। क्या है? धात्री है। दुर्गा के अन्य पर्यायवाची में चंडी, चामुंडा, कामाक्षी, चंडिका, कालिका इत्यादि हैं। वहीं भारती जो है, भारती सरस्वती का पर्यायवाची है, सरस्वती का, श्री लक्ष्मी का है, ज्योत्सना चांदनी का है। आगे चलते हैं, महाश्वेता किसका पर्यायवाची? महाश्वेता जो है ये सरस्वती का पर्यायवाची है, सरस्वती का, ठीक है। तो इस चीज को ध्यान रखिएगा कि महाश्वेता किसका पर्यायवाची है? सरस्वती का। भारती भी सरस्वती का पर्यायवाची है। इसके अतिरिक्त सरस्वती के अन्य पर्यायवाची में देखें, भारती, ब्राह्मी, वाक, गिरा, शारदा, वागीशा, बीणा पड़ी, बीणा पड़ी, भाषा, भाषा भी इनकी पर्यायवाची है, ठीक है। और वहीं पार्वती के पर्यायवाची क्या होंगे? उमा, गौरी, भवानी, अंबिका, शिवा, शिव का शिवा। वहीं लक्ष्मी के पर्यायवाची क्या होंगे? लक्ष्मी के पर्यायवाची में कमला, हरिप्रिया, रमा, श्री, सिंधुसुता ये हैं। सीता के पर्यायवाची में क्या होंगे? सीता के पर्यायवाची हैं जानकी, वैदेही, भूमिजा, रामप्रिया, जनक नंदिनी इत्यादि। आगे बढ़ते हैं, चौदह नंबर क्वेश्चन देखते हैं। चौदह नंबर क्वेश्चन क्या है? यातुधान का, यातुधान का पर्यायवाची क्या होगा? देखिए यातुधान का पर्यायवाची है राक्षस, निशाचर, दैत्य, दनुज, दानव इत्यादि, ठीक है। तो ये इसके पर्यायवाची हैं, किसके? राक्षस के। आगे बढ़ते हैं, कौन सा शब्द जो है सूर्य का पर्यायवाची नहीं है? मार्तंड, मरीचि, पतंग, ये सूर्य के पर्यायवाची है, परंतु केसरी जो है ये केसरी आपका किसका पर्यायवाची है? शेर का पर्यायवाची है, ठीक है, या सिंह का पर्यायवाची है। आगे चलते हैं, स्त्री का पर्यायवाची शब्द नहीं है, कौन सा स्त्री का पर्यायवाची नहीं है? तो आप यहाँ पर देखिए, तरुणी, प्रमदा, ललना, तरुणी, प्रमदा, ललना, ये स्त्री के पर्यायवाची हैं, परंतु ललाम, ललाम जो है ये सुंदर या मनोहर का पर्यायवाची होता है, मतलब इसका अर्थ जो होता है सुंदर या मनोहर होता है। स्त्री के अन्य पर्यायवाची में देखिए नारी है, वनिता है, महिला, कांता, रमणी, रमणी, अबला, कामनी, भामिनी, भामिनी भी होता है, प्रमदा भी होता है, ललना, तरुणी, अंगना, ठीक है। देखिए ललाम जो है ललना होता है परंतु ललाम नहीं होता। आगे बढ़ते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द हवा का पर्यायवाची नहीं है? तो देखिए हवा के पर्यायवाची में अनिल, मारुत, पवन है, परंतु अनल जो है, अनल आग का पर्यायवाची है। अनल जो है वो आपका आग का पर्यायवाची है। आग के पर्यायवाची में आपका अग्नि है, पावक, दहन, वायुशखा, कृषाणु, कृषाणु, धूमकेतु इत्यादि हैं। और आगे बढ़ते हैं, पर्याय, पर्याय शब्दों का कौन सा समूह जो है वो सही नहीं है? देखिए पाठशाला, विद्यालय, स्कूल, ये तीनों एक ही के पर्यायवाची हैं। नारी, महिला और औरत ये भी एक ही के हैं। पहाड़, पर्वत, पुस्तक, पुस्तक जो है आपका पहाड़ पर्वत से संबंधित नहीं है, तो आपका यहाँ पर सी ऑप्शन हो जाएगा। आग, अनिल, अनल, ये एक ही के पर्यायवाची हैं। आगे बढ़ते हैं, निम्न विकल्पों में से कौन सा पर्याय जो है वो सही नहीं है? कौन सा सही नहीं है? देखिए मोर का कलापी होता है, मुकुंद का विष्णु है, मार का अनंग है पर्यायवाची, मृगधर का अर्कजा नहीं है। मृगधर देखिए मृगधर जो है आपका चंद्रमा का पर्यायवाची, मृगधर चंद्रमा का है, जबकि अर्कजा जो है अर्कजा यमुना का पर्यायवाची है, तो अलग अलग है, इसलिए आपका सही नहीं है, डी ऑप्शन। अगला है, निम्न विकल्पों में से कौन पर्यायवाची की दृष्टि से सही नहीं है? निम्न विकल्पों में से कौन पर्यायवाची की दृष्टि से सही नहीं है? तो यहाँ देखिए पहला रसाल और तामरस, तामरस देखिए रसाल जो है आम का पर्यायवाची है और तामरस जो है कमल का पर्यायवाची है, इसलिए ए वाला ऑप्शन आपका सही नहीं है। जबकि राजा का महीप होता है, व्योम का अंतरिक्ष होता है, रात्रि का यामिनी होता है। अगला, जिसकी आशा ना की गई हो वो क्या कहलाता है? जिसकी आशा ना की गई हो उसे अप्रत्याशित कहते हैं। अप्रत्याशित, आशातीत का मतलब क्या होता है? आशा से बहुत अधिक, जो आशा से परे हो आशातीत होता है। आशान्वित मतलब आशा से बंधा हुआ होता है। प्रत्याशा की गई आशा को प्रत्याशा कहते हैं। आश्वस्त, जिसे विश्वास या दिलासा दिलाया गया हो। आगे बढ़ते हैं, जिस स्त्री के पुत्र और पति ना हो उसे क्या कहते हैं? उसे अवीरा कहते हैं। क्या कहते हैं? उसे अवीरा कहते हैं। और जिस स्त्री में बल या शक्ति ना हो उसे अबला कहते हैं। और जिसका कोई सहायक ना हो उसे असहाय कहते हैं। और जो बिना किसी साथी या मित्र के हो उसे अकल्या कहते हैं। अकल्या मतलब जो बिना किसी साथी या मित्र के हो। अगला है, जो प्रमाण से सिद्ध ना हो सके उसे अप्रमेय कहते हैं। क्या कहते हैं उसे? अप्रमेय कहते हैं। और जिसे माप कर घेरा ना जा सके, जिसे माप करके घेरा ना जा सके उसे अपरिमित कहते हैं। आगे बढ़ते हैं, जो छाती के बल गमन करता है, जो छाती के बल गमन करता है उसे क्या कहते हैं? देखिए छाती मतलब उर, उर का मतलब होता है छाती, तो उरग हो जाएगा। क्या हो जाएगा? उरग हो जाएगा। और पेट के बल चलने वाला, पेट मतलब उदर, तो उदरचर हो जाएगा, उदरचर पेट के बल चलने वाला हो जाएगा। आगे बात करते हैं, वह भाई जो अन्य माता से उत्पन्न हुआ हो उसे क्या कहेंगे? अन्योदर कहेंगे। उसे क्या कहेंगे? अन्योदर कहेंगे। जबकि विवाहित स्त्री से उत्पन्न हुआ वैध पुत्र जो होता है उसे औरस कहते हैं, जो कि वैध पुत्र होता है।
आगे बढ़ते हैं, अगला है छब्बीस नंबर क्वेश्चन, दिए गए वाक्यांश के लिए एक शब्द दीजिए। पहाड़ का निचला भाग क्या होता है? उपत्यका होता है, उपत्यका, उपत्यका, अर्थात डी ऑप्शन हो जाएगा। जल में रहने वाले प्राणी को क्या कहते हैं? जलचर कहते हैं। जल में रहने वाले प्राणी को जलचर कहते हैं, जबकि जल में जन्म लेने वाले को जलज कहते हैं। खाने की इच्छा के लिए एक शब्द क्या होगा? बुभुच्छा, बुभुच्छा होगा, ठीक है। यहाँ पे बी वाला आपका सही है, तो ये ध्यान रखिएगा। लिप्सा लाभ की इच्छा, जिगीषा जीतने की इच्छा, निर्मि-, निर्निमेष, निर्निमेष जो होता है बिना पलक गिराए। अगला प्रश्न है कि मोक्ष की कामना करने वाले, मोक्ष की कामना करने वाले वाक्यांश के लिए एक शब्द क्या होगा? मुमुक्षु होगा। क्या होगा? मुमुक्षु। ये सी वाला ऑप्शन आपका सही है। आगे चलते हैं, जो बहुत मंद गति से कार्य करता है उसे क्या कहते हैं? उसे मंथर कहते हैं। क्या कहते हैं? मंथर। कान्हा शब्द क्या है? कान्हा अर्ध तत्सम है। कान्हा क्या है? अर्ध तत्सम है, क्योंकि देखिए ये अर्ध तत्सम है किसका? किशन का। किशन का पूर्ण तत्सम क्या होगा? कृष्ण होगा। आगे चलते हैं, निम्नलिखित शब्दों में से कौन सा तत्सम शब्द नहीं है? तत्सम नहीं है मतलब तद्भव है। तो कुसुम, भूषिका, वंश में आपका नेह जो है ये तद्भव है, तद्भव है, ठीक है। इसका तत्सम क्या होगा? स्नेह होगा। इसका तत्सम जो होगा वो स्नेह हो जाएगा। अगला है, निम्नलिखित में से कौन सा तद्भव शब्द है? पंख, पृष्ठ, लज्जा, शिला में पंख जो है आपका ये क्या है? तद्भव है। इसका तत्सम क्या होगा? पक्ष होगा। इसका तत्सम जो हो जाएगा पक्ष हो जाएगा। अगला है, निम्नलिखित में से राखी का तत्सम क्या होगा? देखिए रक्षा, रक्षिका, रक्षा सूत्र, ये तीनों ही राखी के क्या है? तत्सम है। तो उपयुक्त सभी डी ऑप्शन। निम्नलिखित शब्दों में से तद्भव शब्द कौन सा है? कौन सा तद्भव शब्द है? तो इन चारों में से तो आप देखिए दक्षिण, खटवा, खरजूर, घड़ा। घड़ा क्या है आपका? तद्भव है। इसका तत्सम क्या होगा? घट होगा। क्या होगा? घट होगा, ठीक है। घटवा जो है आपका घटवा, ये खाट, घाट का, खाट का, ये खटवा जो है, खटवा, खटवा खाट का जो है क्या है? तत्सम है। और आपका खरजूर, खरजूर जो है ये खजूर का तत्सम है। और दक्षिण जो है, दक्षिण ये दाहिना का तत्सम है। आगे चलते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द जो है तद्भव नहीं है? कौन सा तद्भव नहीं है मतलब कि वो क्या है? तत्सम है। तो यहाँ पे आप देखिए, यहाँ पर वायु जो है, वायु क्या है? वायु तत्सम है, वायु तत्सम है। जबकि आखर, आखर तद्भव है। आखर का, आखर का तत्सम क्या हो जाएगा? अक्षर हो जाएगा, अक्षर, ठीक है। और आगे देखें, देखिए कान का क्या होगा? कान का कर्ण हो जाएगा, कान का कर्ण होगा। और काज का क्या होगा? तत्सम कार्य होगा। अगला देखते हैं, थर्टी सेवन नंबर क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में तत्सम तद्भव, निम्नलिखित में से तत्सम तद्भव का शब्द शुद्ध युग्म कौन सा है? तो इसमें देखिए नक्षत्र नखत, यहाँ नक्षत्र जो है छा इस प्रकार से नहीं होता, न छत्र छत्री वाला छा होता है, ठीक है, यहाँ पे इसलिए गलत है। पकवान, ये पकवान, पकवान का जो आपका तत्सम है इसकी स्पेलिंग गलत है, प आधा का होता है, पूरा का नहीं होता, आधा का होता है, वा न, पकवान होता है, ठीक है।
तो यहाँ पर आपका बी वाला सही नहीं है, यहाँ पर बी वाला सही नहीं है, ए वाला सही नहीं है। गृद्ध का गीध, तो देखिए गृद्ध स्पेलिंग जो है वर्तनी गलत है, गृद्ध ध्र, यहाँ पे ध्र इस प्रकार होता है, गृध्र, ठीक है, ना कि इस प्रकार से। वहीं आप डी वाला देखिए, अवश्याय, ओश का ओश जो गिरती है ओश, ओश का तत्सम क्या होगा? अवश्याय होता है। आगे बढ़ते हैं, तत्सम से तद्भव, तत्सम से तद्भव रूप में बने सही शब्द युग्म को चिन्हित कीजिए, कौन सा है? तो पहला देखिए वत्स बछड़ा, वत्स जो है वत्स आपका तत्सम है, इसका तद्भव क्या है? बछड़ा, तो ये वाला आपका ए वाला सही है। जबकि देखिए वत्स का बालक नहीं होगा, वत्स, वत्स के साथ यहाँ बच्चा होगा। शब्द, ये शब्द जो है तो इसका जो तत्सम होता है शब्द होता है, ना कि शब्द होता है। गोधूल, गोधूल गेहूं, ये गोधूल नहीं होता है, गेहूं का जो तत्सम होता है वो गोहूं, वो आपका क्या होता है? गोधूम होता है। क्या होता है? गोधूम होता है, ना कि गोधूल होता है। आगे चलते हैं, तद्भव से, तद्भव से तत्सम बने सही शब्द युग्म को चिन्हित कीजिए। तद्भव से तत्सम बने सब सही शब्द युग्म को चिन्हित कीजिए, कौन सा है? तो यहाँ पे देखिए आप सी ऑप्शन देखिए, पत्रा का पत्र, पत्रा का पत्र जो है ये पत्रा आपका तद्भव है, इससे इसका तत्सम क्या है? पत्र हो जाएगा। यहीं पर देखिए आपका हत्था नहीं होता है, हाथ का हस्त होगा, हाथ जो है आपका तद्भव होगा, इसका तत्सम हस्त हो जाएगा। इसी प्रकार से यहाँ पर रात तद्भव है और इसका तत्सम क्या होगा? रात्रि होगा, रत्ता नहीं होगा। और आपका डी ऑप्शन में आप देखें तो नाच जो है आपका क्या है? तद्भव है, इसका नृत्य जो है तत्सम हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर चालीस देखते हैं, ये क्या है? निम्नलिखित में से किस युग्म के सभी शब्द जो है तत्सम है? तो आप यहाँ पे ए ऑप्शन देखें, सूत गृह और प्रसूत गृह ये दोनों तत्सम है। वहीं खंडहर और खंडगृह, खंडहर और खंडगृह ये आपके, तो देखिए इसमें खंडहर तद्भव है, खंडहर तद्भव है और इसका तत्सम क्या है? खंडगृह है। पड़ीवा या परवा, पणिया तथा परवा ये दोनों ही तद्भव हैं। पणी, पणिवा और परवा ये दोनों ही तद्भव हैं, इसका तत्सम क्या होगा? प्रतिवदा, क्या होगा? प्रतिपदा, सॉरी प्रतिपदा होगा, ठीक है। फिर से देख लीजिए, पड़ीवा या परवा का क्या होगा? प्रतिपदा जो है तत्सम हो जाएगा। वहीं अमीय और अमी, अमी और अमी दोनों ही तद्भव हैं, इसका तत्सम क्या होगा? अमृत होगा। आगे चलते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा शुद्ध है, कौन सा शब्द शुद्ध है? तो यहाँ देखिए उज्ज्वल सही है, अशुद्ध है, कौन सा अशुद्ध ये बताना है। उज्ज्वल सही है, विशेषतया सही है, अधीन से उच्छ्वास, उच्छ्वास में आपका यहाँ पे हलंत होगा, छा में हलंत होगा, ठीक है, उच्छ्वास में। निम्नलिखित में से कौन सा शब्द अशुद्ध है? कनिष्ठ, घनिष्ठ, इकट्ठा, विशिष्ट। विशिष्ट होता है, विशिष्ट होता है, ठा नहीं होता है, टा होता है, ठीक है, तो ठा की जगह, ठा की जगह टा हो जाएगा। इनमें से शुद्ध वर्तनी का शब्द कौन सा है? 43 नंबर में, इसमें देखिए आपका कृषांगी, जो सी ऑप्शन में लिखा है कृषांगी, ये आपका सही लिखा है। अशुद्ध वर्तनी वाला शब्द कौन सा है?
प्रज्वलित सही है, उज्ज्वल सही है, आपका समुज्ज्वल सही है, ये डी ऑप्शन वाला जो समुज्ज्वल है ये गलत है। आगे बढ़ते हैं, निम्नलिखित में से शुद्ध वाक्य का चयन कीजिए। श्यामा ने माला गूंथ ली है, यहाँ गूंथ है, यहाँ था होना चाहिए, गूंथ, यहाँ पे इसकी वर्तनी गलत है, गूंथ था होता है ना कि धा होता है। यहाँ अशोभनीय वातावरण घिरा है, घिरा की जरूरत नहीं है, यहाँ अशोभनीय वातावरण है। खबर सुनकर मैं विस्मित हो गया, खबर सुनकर मैं विस्मित हो गया, ये आपका शुद्ध है। मैं आप सबका धन्यवाद करता हूं नहीं, मैं आप सबको धन्यवाद देता हूं। अगला है, निम्नलिखित वाक्यों में से कौन सा वाक्य अशुद्ध है? कौन सा वाक्य अशुद्ध है? शास्त्री जी की मृत्यु से हमें बड़ा खेद हुआ, बड़ा खेद नहीं होता, दुख होता है, ठीक है, बहुत दुख हुआ ये होना चाहिए, और बड़ा भी नहीं होता, बहुत दुख होगा हुआ। यहाँ पर ए ऑप्शन गलत है। वहीं अन्य जो है, मुझसे यह काम संभव नहीं, सही है। प्रायः ऐसे अवसर आते हैं जिसमें लोगों को अपना बदलना, लोगों को अपना विचार क्या करना पड़ता है, बदलना पड़ता है। किसी आदमी को कानपुर भेज दो, ये सही है। आगे बढ़ते हैं, निम्नलिखित में से शुद्ध वाक्य कौन सा है? गौतम ऋषि की पत्नी का नाम अहिल्या था, अहिल्या की वर्तनी गलत है, अहिल्या होता है, अहल्या, एक सेकेंड दोबारा से लिखते हैं, अहल्या, ठीक है, अहल्या होता है। दूसरा, राजू निरपराधी है, निरपराधी नहीं निरपराध होता है, निरपराध होता है। अगला है, अंगद रावण संवाद पर प्रकाश, संवाद की वर्तनी गलत है, संवाद सापे बिंदी होता है। अग्नि प्रज्वलित हो रही है, ये आपका सही है। आगे बढ़ते हैं, निम्नलिखित में से शुद्ध वाक्य छांटिए, कौन सा शुद्ध वाक्य है? तो इन चारों को पढ़िए, इसमें क्या सही है? रेखा ने भोजन किया है, रेखा ने भोजन किया है, ये आपका सही है। आगे बढ़ते हैं, निम्नलिखित में से शुद्ध वाक्य को चुनिए। देखिए, बंदूक एक उपयोगी शस्त्र है, ये सही है, ये ऑप्शन सही है। श्री कृष्ण के अनेकों नाम नहीं, श्री कृष्ण के अनेक नाम हैं। हमारी सौभाग्यवती कन्या का विवाह होने जा रहा है। देखिए, विवाह के बाद पुत्री जो, जो स्त्री होती है वो सौभाग्यवती है, उसके पहले नहीं, उसके पहले आयुष्मती होती है। तो हमारी आयुष्मती कन्या का विवाह होने जा रहा है। किसी भी आदमी को भेज दो, किसी भी भी नहीं लगेगा, किसी आदमी को भेज दो। आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर पचास देखते हैं। निम्नलिखित में से शुद्ध वाक्य कौन सा है? मैं आपका दर्शन करने आया हूं, ये गलत है। इस बात के, के कहने में किसी को संकोच ना होगा, ये भी गलत है। मैं अपनी बात कहने के लिए तैयार हूं, ये आपका यहां पर शुद्ध है। मैं अपनी बात कहने को तैयार हूं, ऐसी एकाध बातें और देखने बातें, ये सब गलत है। आगे बढ़ते हैं, स्वर्णिम विशेषण शब्द का प्रयोग निम्नलिखित में किसके लिए नहीं किया जा सकता? स्वर्णिम अक्षर होता है, स्वर्णिम सुयोग होता है, स्वर्णिम उषा होती है, परंतु स्वर्णिम प्रयास नहीं होता, सतत प्रयास जो सतत होता है। तो यहाँ पर सतत विशेषण लगेगा प्रयास के साथ में। आगे चलते हैं, भौतिक और नश्वर जगत में दैवीय प्रकोप अप्रत्याशित घटना नहीं है। भौतिक और नश्वर जगत में दैवीय प्रकोप अप्रत्याशित घटना नहीं है। उपयुक्त वाक्य में, उपर्युक्त वाक्य में कितने विशेषण हैं? तो देखिए, जगत कैसा है? जगत भौतिक और नश्वर है, तो यहाँ पे दो हो गए, दो विशेषण हो गए, ठीक है।
जगत में और घटना कैसी है? घटना आपका अप्रत्याशित है, एक यहाँ हो गया। प्रकोप कैसा है? दैवी है, एक यहाँ हो गया, तो कुल चार हो गए। कितने विशेषण हो गए? चार विशेषण है, ठीक है। यहाँ पर चार विशेषण है, भौतिक, नश्वर और दैवीय तथा अप्रत्याशित। आगे बढ़ते हैं, प्रयोग के आधार पर अज्ञान शब्द क्या होगा? अज्ञान जो है आपका ये विशेषण और विशेष दोनों है। अज्ञान जो है वो विशेषण और विशेष दोनों है, जैसे कि पांडु, पांडु शब्द का प्रयोग जो है विशेषण और विशेष विशेषण और विशेष दोनों के रूप में होता है। अगला है, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द जो है क्रमवाचक विशेषण है? कौन सा शब्द जो है वो क्रमवाचक विशेषण है? तो देखिए दो तीन तिगुना तीसरा, तीसरा चौथा पांचवा, ये क्या बता रहा है? क्रम है, तो ये क्रमवाचक हो गया। निम्नलिखित में से कौन सा एक विशेषण शब्द है? कौन सा एक विशेषण है? तो देखिए क्षम्य, उसकी गलती क्षम्य है, तो क्षम्य क्या है? विशेषता बता रहा है, तो क्षम्य आपका यहाँ पर विशेषण है, ठीक है। क्षम्य आपका विशेषण है, जिसका विशेष क्या होगा? क्षमा होगा, जिसका विशेषण क्षमा हो जाएगा। और यहीं पर आपका फेन, भ्रम, ये क्या है? ये आपके विशेष्य हैं। फेन का विशेषण क्या होगा? फेन का फेनिल हो जाएगा, भ्रम का भ्रामक हो जाएगा, ठीक है। और यहाँ पर शिक्षा क्या है? विशेष्य है, जिसका विशेषण क्या होगा? शैक्षिक या शिक्षित होगा। आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 56 देखते हैं। निम्नलिखित मिश्र वाक्यों में, मिश्र वाक्यों में कौन सा विशेषण उपवाक्य है? तो देखिए पहले जो विशेषण उपवाक्य होता है ये होता क्या है, इसे थोड़ा समझ लीजिए। देखिए जो आश्रित उपवाक्य विशेषण की तरह व्यवहार करता है, जो आश्रित उपवाक्य विशेषण की तरह व्यवहार करता है उसे विशेषण उपवाक्य कहते हैं। इसमें जो, जैसा, जितना इत्यादि शब्दों का प्रयोग होता है। तो यहाँ पर देखिए बी ऑप्शन देखिए, लखनऊ जो उत्तर प्रदेश की राजधानी एक ऐतिहासिक नगर है, तो जो का प्रयोग कहाँ पे हो रहा है? जो, जैसा, जितना इत्यादि, तो जो यहाँ पे बी ऑप्शन में, तो मिस बी ऑप्शन जो है आपका ये विशेषण उपवाक्य है। आगे बढ़ते हैं, निम्नलिखित में से विशेष एवं विशेषण की दृष्टि से, विशेष और विशेषण की दृष्टि से एक युग्म गलत है, कौन सा युग्म गलत है ये हमें बताना है। देखिए यहाँ पर क्रोध, क्रोध क्या है आपका? विशेष्य है। क्रुद्ध, क्रुद्ध व्यक्ति है, विशेषण है, ये सही है। आसक्ति का, आसक्ति आपका विशेष्य है, इसका विशेषण आसक्त हो जाएगा। आकर्षण विशेष्य है और इसका विशेषण क्या होगा? आकृष्ट हो जाएगा। ईर्ष्या का उपेक्षा नहीं होता, ईर्ष्या जो है आपका विशेष्य है, ईर्ष्या जो है आपका विशेष्य है, इसका विशेषण ईर्ष्यालु होगा, ईर्ष्यालु होगा, ठीक है, ना कि अब उपेक्षा। तो यहाँ पे डी वाला जो है आपका सही नहीं है। वहीं उपेक्षा क्या है? उपेक्षा विशेष है, इसका विशेषण क्या होगा? उपेक्षित होगा। आगे चलते हैं, भक्त की करुणा, सॉरी, भक्त की करुण पुकार सुनकर भक्त वत्सल भगवान दयाद्र हो उठे। वाक्य में प्रयुक्त विशेषणों की दृष्टि से कौन सा युग्म शुद्ध है? मतलब कितने विशेष्य हैं? यहाँ पर देखिए, भक्त की करुण पुकार सुनकर, तो पुकार कैसी? करुण पुकार है, तो यहाँ पर पुकार क्या है आपकी? विशेष्य हो गया। और भगवान कैसे हैं? भक्तवत्सल हैं, तो यहाँ पे भगवान आपका क्या हो गया? आपका विशेष हो गया। तो दो विशेष हैं, पुकार और भगवान, तो डी ऑप्शन हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, सालों बाद उसका प्रवासी पति लौटा है, इस वाक्य में कौन सा शब्द विशेषण है? मतलब विशेषता बता रहा। तो किस प्रकार का पति है? पति प्रवासी है तो प्रवासी क्या है? विशेषता बता रहा, तो ये विशेषण हो जाएगा, सी ऑप्शन। बाजारू शब्द, बाजारू शब्द क्या है? ये गुणवाचक है। क्या बता रहा है? गुणवाचक है। किस प्रकार का है? बाजारू। तो यहां पर आपका बी ऑप्शन हो जाएगा। इस प्रकार से इस वीडियो में बस इतना ही। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।